हेलो एवरीवन, मेरा नाम नेहा है और मैं आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel agriculture and GK में। यहाँ हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे बैंगन Brinjal के बारे में, ठीक है। Brinjal की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, ठीक है, क्या-क्या उसके साइंटिफिक अप्रोचेस हैं उसको कल्टीवेट करने के लिए, और उससे रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं, जो उसके साइंटिफिक नेम है, और उसके जो है कि क्या इंसेक्ट्स हैं, क्या पेस्ट हैं, किसको उसको कैसे ट्रीट करना है, नर्सरी कैसे लगानी है, नर्सरी को डिजीज़ से बचाने के लिए क्या-क्या करना है, ये सारी चीज़ें आज हम अपने लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपके लिए एक और न्यूज़ है कि आप अगर हमारा पेड कोर्स ख़रीदना चाह रहे हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे हमें मैसेज करें, और हमारा चैनल, हमारा एफर्ट्स, हमारे वीडियोस अच्छी लग रही हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारे वीडियोस से फ़ायदा हो सके। चलिए तो आज शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो जैसा हमें पता ही है कि हम Brinjal के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो हम शुरू करते हैं Brinjal की कल्टीवेशन को पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहला ही है कि Brinjal को बोलते हैं Eggplant, Brinjal को बोलते हैं हम Eggplant बोलते हैं Brinjal को, ठीक है, Eggplant बोलते हैं। साइंटिफिक नेम होता है सोलानम मेलन, जो मेलंजेना, सोलानम मेलंजेना इसका साइंटिफिक नेम है। फैमिली जो है सोलेनेसी फैमिली है। अगर बात करेंगे कि ये कहाँ से, इनकी जो सॉइल है वो कैसी है, सॉइल कैसी होनी चाहिए इनको, या फिर उनका पीएच कैसा होना चाहिए, तो सॉइल जो है कि ऑर्गेनिक मैटर में ज़्यादा होना चाहिए उसमें, ऑर्गेनिक मैटर सॉइल में, और पीएच जो है 6.5 से 7.5 तक होना चाहिए इसका पीएच, ठीक है। सीज़न ऑफ सोइंग की बात करेंगे कि कब कब बुआई उसकी करते हैं, तो हम बुआई की जब बात करेंगे, जब हम बात करेंगे कि सोइंग टाइम क्या है, उसकी बुआई की नर्सरी लगाने के टाइम क्या है, तो यह है दिसंबर से जनवरी और मई से जून। तो दो टाइम होता है, दिसंबर से जनवरी और मई से जून जो है कि उनको लगाने का टाइम होता है। अगर बात करेंगे कि नर्सरी की प्रिपरेशन के लिए हम क्या करेंगे, तो नर्सरी की प्रिपरेशन के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि 10 किलो जो है कि फर्म यार्ड मैन्योर लेंगे, प्लस 1 के जी नीम केक लेंगे, और उसके साथ जो है कि वैम, वैम जो होता है, वैम को हम बोलते हैं वैस्कुलर, एवैस्कुलर, वैस्कुलर माइकोराइजा। तो 50 ग्राम ये लेंगे वैम, फिर उसके बाद जो है कि सुपर फॉस्फेट उसको मिला करके हम जो है कि एक जो है कि 100 स्क्वायर मीटर में हम उसको छिड़काव करेंगे इक्वली, और जो है कि हम अपनी प्रिपरेशन नर्सरी की स्टार्ट करेंगे। प्लस जो है हम बात करेंगे कि सीडलिंग को हम, सीडलिंग जो तैयार करेंगे एक हेक्टेयर को, एक हेक्टेयर को तैयार करने के लिए हम लगभग सौ स्क्वायर मीटर जो है कि सीडलिंग तैयार करेंगे ट्रांसप्लांटिंग के लिए। एक हेक्टेयर ट्रांसप्लांटिंग के लिए सौ स्क्वायर मीटर सीडलिंग हम तैयार करेंगे। तो ये रहा हमारा नर्सरी नर्सरी बेड प्रिपरेशन के बारे में। ये रहा हमारा Brinjal का प्लांट। Brinjal के और भी फैक्ट्स हम आगे पढ़ते हैं। तो ये ट्रांसप्लांटेड है, न्यूली ट्रांसप्लांटेड है ये, ये हमारा न्यूली ट्रांसप्लांटेड है, ठीक है। फिर उसके बाद ये फ्लावरिंग हुई है इसमें, ये हेल्दी प्लांट है, ठीक है। और ये हमारे उसमें फ्रूट सेटिंग हो गए हैं। आगे चलते हैं, आगे हम बात करेंगे कि सीड रेट क्या होना चाहिए। तो नॉर्मल वैरायटी के लिए जो सीड रेट की हम बात करेंगे तो वो होगा 400 ग्राम पर हेक्टेयर। 400 ग्राम पर हेक्टेयर सीड लेंगे। और जो है कि हाइब्रिड, हाइब्रिड की बात करेंगे तो उसमें जो है कि 200 ग्राम पर हेक्टेयर सीड ही लेंगे। तो ये जो है कि ये सीड की बात करेंगे तो ये नर्सरी लगाने के लिए सीड रेट है, ठीक है। और स्पेसिंग जब हम लगाएंगे, ट्रांसप्लांटिंग करेंगे तो नॉर्मल वैरायटी में साठ इंटू साठ सेंटीमीटर का गैप रखेंगे और हाइब्रिड में नब्बे इंटू साठ का, साठ सेंटीमीटर का गैप रखेंगे। तो स्पेसिंग नॉर्मल वैरायटी के लिए सिक्सटी इंटू सिक्सटी और हाइब्रिड के लिए नाइन्टी इंटू सिक्सटी जो है वो रखेंगे हम, स्पेसिंग रखेंगे उनमें। अब हम बात करते हैं कि सीड ट्रीटमेंट क्या करेंगे। सीड ट्रीटमेंट हम नॉर्मली जो है कि <clears throat> ट्राइकोडर्मा विरिडी से करते हैं और सीडोमोनास <clears throat> फ्लोरेसेंस से करते हैं। ये कि क्यों करते हैं? ताकि जो है कि सीड बॉर्न जो डिजीज़ है उससे हम बच सकें, ठीक है। और अपनी डिजीज, अपनी जो नर्सरी है उसको जो है कि हम आ, जो भी उसके साथ डिजीज़ होने वाली हैं वो हम उसको प्रिवेंट कर सकें, ठीक है। और क्या करते हैं कि नर्सरी जो भी होती है उसको हम लोग रोज़ कैन से जो है कि जो छोटा सा एक कैन आता है, ठीक है, उसका जो शेप ऐसा होता है कुछ ये है, ठीक है, ये कुछ ऐसे शेप का होता है, इससे हम इसको जो है कि प्लांटिंग पानी देंगे, नर्सरी की बात करेंगे, ठीक है। और क्या करेंगे कि हर एक सीड को अलग अलग छोटे छोटे जो है कि कवर पॉट में जो है कि उसको हम लगाते हैं, ठीक है। और फिर उसको क्या करते हैं कि अलग अलग उसको जब कर देते हैं, जब उसको उसकी जो है उसमें प्लांटिंग जब उसमें जर्मिनेशन होना स्टार्ट हो जाता है तो उसको हम अलग अलग रख देते हैं। फिर उसके बाद क्या करते हैं कि साठ सेंटीमीटर पर बॉय करते हैं, ये हमें पता है। और जो है कि जब सीडलिंग, जब वो जो नर्सरी है उसको हम तीस से पैंतीस दिन बाद नर्सरी से ट्रांसप्लांटिंग के लिए ले जाते हैं। ये रहा हमारा सीड ट्रीटमेंट जो है सीडोमोनास फ्लोरेसेंस और ट्राइकोडर्मा विरिडी से हम इसको ट्रीट करेंगे, ठीक है। इस बात का ध्यान रखेंगे। और रोज़ कैन से जो है कि हम अपनी उसको इरिगेट करेंगे नर्सरी को, नॉर्मल पानी से सिंचाई ऐसे नहीं करेंगे।
अब बात करते हैं कि <clears throat> कुछ फैक्ट्स के बारे में। अगर कुछ फैक्ट्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा हेट्रोस्टाइल इज़ कॉमन। क्या कहते हैं कि स्टाइल्स जो होती हैं, जो एंड्रोसियम होता है, गाइनोसियम होता है, तो जो गाइनोसियम का पार्ट स्टाइल होता है, ठीक है, फीमेल पार्ट होता है जो, वो डिफरेंट डिफरेंट उनकी जो लेंथ होती है वो सेम नहीं होती है, ठीक है। अगर सेम रहेगी तो वो जो है कि हेट्रोस्टाइल में नहीं आएंगे, ठीक है, वो होमोस्टाइल होंगे और उनका ऐसा कुछ खासा रोल नहीं कहेंगे हम। हेट्रोस्टाइल जो मोस्ट कॉमन होता है Brinjal में। कभी कभी पूछ देता है कि हेट्रोस्टाइल किस, मतलब which of the following crop belongs to heterostyly. तो हेट्रोस्टाइल की जब बात करेंगे तो ये Brinjal से होता है, इस बात को हम ध्यान रखेंगे, Brinjal से होता है, ठीक है। अब orobanche is a serious weed affecting. अब क्या है कि हमारी जितनी भी सोलिन सोलिनियस क्रॉप होती हैं, ठीक है, जितने भी जैसे पोटैटो, चिली, Brinjal, ठीक है, ये जितनी भी क्रॉप आ जाएंगी ये हमारी जो है कि ओरोबैंकी से होती हैं, मतलब उसके जो सीरियस वीड्स होते हैं वो ओरोबैंकी होते हैं। अब ओरोबैंकी की जब हम बात करेंगे तो ये जो है ये है टोटल रूट पैरासाइट ओरोबैंकी, ठीक है। आपको कमेंट करके बताना है कि कस्कुटा क्या है, कमेंट करके हमें बताएं, कमेंट में कमेंट करके बताएं कि कस्कुटा क्या है, क्योंकि मैंने ये बता रखा है। कस्कुटा हमें बताएं कि ये क्या होता है, ठीक है। रूट है या फिर टोटल रूट पैरासाइट है या फिर पार्शियल स्टेम पैरासाइट है, ये क्या है, कस्कुटा की बात करते हैं। अब क्या है कि maximum seed maximum setting maximum seed set seed setting takes place in long style flower. अब क्या होता है कि जिसमें ज़्यादा, जिसमें जो स्टाइल होती हैं वो लंबी हैं सबसे ज़्यादा, उसमें जो है कि सीड सेटिंग ज़्यादा होती हैं। Brinjal क्या है, Brinjal जो है विटामिन बी सबसे ज़्यादा मिलता है और वाइट Brinjal जो है वो डायबिटिक पेशेंट खा सकते हैं, ठीक है। दो चीज़ें हुई हो गई, विटामिन विटामिन बी सबसे ज़्यादा होता है और जो है कि हमारा डायबिटिक पेशेंट जो होता है वो वाइट Brinjal ले सकते हैं। एंथोसाइनिन पिगमेंट Brinjal में होता है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। और क्या है कि Brinjal डे न्यूट्रल प्लांट है, Brinjal जो है सेल्फ पॉलिनेटेड प्लांट है, दो चीज़ें ध्यान रखेंगे, सेल्फ और डे न्यूट्रल दोनों, क्योंकि ये डे न्यूट्रल है क्योंकि ये फोटो पीरियडिज्म को फॉलो नहीं करते हैं। अगर हम बात करते हैं कि जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं, जो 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 फल जो है सूख जाते हैं या फिर जो सीड जो है सूख जाती हैं, तो वो गाइट्रोजेनिक प्रिंसिपल पे काम करने लगते हैं। ग्राइट्रो ग्वाइट्रो ग्वाइट्रोजेनिक जो सब्सटेंस होते हैं वो जो है कि हमारे ग्वाइटर, ग्वाइटर मतलब घेंघा रोग को प्रमोट करते हैं। तो ये हो गए ग्वाइट्रोजेनिक प्रिंसिपल, ठीक है, जो थायराइड थायरोक्सिन को हमारे कम करते हैं या फिर उनके सिक्रेशन को अफेक्ट करते हैं। तो ये हो जाएंगे हमारे ग्वाइट्रोजेनिक्स प्रिंसिपल पे काम करते हैं। अगर बात करेंगे कि टेम्परेचर जो है सीड जर्मिनेशन के लिए टेम्परेचर क्या होगा, तो वो हो जाएगा हमारा ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस जो है हमारी सीड जर्मिनेशन होगा। अगर हम बात करेंगे कि ट्रांसप्लांटिंग के टाइम कितना टेम्परेचर होना चाहिए, तो ट्रांसप्लांटिंग के टाइम जो है, ट्रांसप्लांटिंग के टाइम हमारा जो टेम्परेचर होना चाहिए प्रॉपर, वो होना चाहिए ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। इतना मिनिमम टेम्परेचर इतना होना चाहिए ट्रांसप्लांटिंग के टाइम, ठीक है। और हमारे जर्मिनेशन के लिए पच्चीस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। अगर टेम्परेचर लो होता है, बहुत लो होता है, तो हमारे जो फल होंगे, जो फूल मतलब जो बनाना के फल बनेंगे वो हो जाए, सॉरी बनाना नहीं, Brinjal के जो फल बनेंगे वो हो जाएंगे लो टेम्परेचर की वजह से, जो है उसमें दरारें आ जाएंगी फल में, वो स्प्लिटिंग हो जाएंगी, ठीक है। इस बात का ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा <coughs> एक नॉर्मल प्ला फूल, बैंगन का फूल। बैंगन का फूल का ये देखिए, ये है, देखिए जो है कि स्टाइल जो है ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट शेप का है, डिफरेंट डिफरेंट लेंथ का है, ठीक है। ये रहा उसका जो है कि येलो कलर जो पार्ट है, ठीक है। इस बात का देखेंगे, देखिए लिखा भी है कि फाइव से सिक्स स्टेमन्स है, small filament, large anther, stamen surrounding the pistil, ठीक है। स्टेमन जो है कि पिस्टिल को अलग अलग तरीके से घेरा हुआ है। तो ये रहा हमारा फूल जिसकी हम हेटेरोस्टाइली की बात कर रहे थे। आगे चलते हैं। तो ये है बैक्टीरियल विल्ट रेजिस्टेंस वैरायटी, ठीक है। बैक्टीरियल विल्ट, तो बैक्टीरिया विल्ट जो है बात करेंगे कि हम किससे होता है, तो बैक्टीरिया विल्ट के लिए हो जाएगा सीडोमोनास सोलेनेसी, सोलेनेसेरम जो है ये हमारे इसके रिस्पॉन्सिबल कॉजल ऑर्गेनिज्म होते हैं, सीडोमोनास सोलेनेसेरम और राइल्स्टोनिया सोलेसे सोलेनेसेरम, ये जो है कि दो चीज़ें होती हैं, राइल्स्टोनिया सोलेनेसेरम और सीड और सेम चीज़ें हैं। सीडोमोनास सोलेनेसेरम जो है कि बैक्टीरियल विल्ट को कॉज करते हैं और इनसे रेजिस्टेंस वैरायटी हमारी जो है ये है पूसा अनुपम, पूसा पर्पल क्लस्टर, अर्कनिधि, अर्क केशव, पंत ऋतुराज और नीलकंठ। ये जो है कि छह वैरायटी हमारी बैक्टीरियल विल्ट से रेजिस्टेंस हैं। आगे चलते हैं। अब कुछ वैरायटी हैं जो डेवलप करी गई हैं सिलेक्शन और हाइब्रिड मेथड से, ठीक है। तो सिलेक्शन से पहला है कि Pusa purple long, Pusa purple cluster, Pusa Samrat, Pusa purple round, Kusumkar, Punjab Chamkila, Punjab Bahar और अर्कनिधि और आज़ाद क्रांति। तो ये हमारी सिलेक्शन वैरायटी से आ, हमारी जो पर्पस जो वैरायटीज़ हैं जो सिलेक्शन से डेवलप करी गई हैं, तो ये हमारी वैरायटी हो गई सिलेक्शन की से मिली। और हाइब्रिड से मिली हो गई पूसा क्रांति, पूसा ऋतुराज, पूसा अनुपम, पंजाब बरसाती और <clears throat> पंजाब उत्तम, पूसा बिंदु, हिसार श्यामल, हिसार जमुनी, पूसा उपकार। तो ये हमारी वैरायटी हो गई जो कि हाइब्रिड है। तो ये कुछ वैरायटीज़ हैं जो ऐसे नॉर्मली पूछ देगा, पूसा पर्पल क्लस्टर कहाँ से है, कौन से वैरायटी, कैसी वैरायटी है, तो ये सिलेक्शन मेथड से मिली हैं। आगे चलते हैं। अगर हम बात करेंगे कि नर्सरी को कैसे हमें रियर करना है या कैसे उसको हमें नॉर्मली साइंटिफिक वे क्या होता है उसको आ, करने के लिए, तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि स्लैंटिंग स्लोप से जो है कि इसको कवर करेंगे ऊपर से। और जो है दूसरा क्या करेंगे कि हम जो है कि बारिश से बचाने के लिए उसको जो है कि ऊपर से पॉलीथीन से ढकेंगे जो पार्शियली ढका होगा, ताकि बारिश वगैरह से अगर वो कुछ आता है तो वो जो है कि <clears throat> हम उसको नर्सरी को बचा सकें। अगर हम बात करेंगे कि शेड नेट भी लगाने के लिए और कुछ जो है कि कीड़ों से बचाने के लिए mesh insect proof nylon sheet भी कुछ लगाएंगे उसमें इंसेक्ट से बचाने के लिए, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या करेंगे हम कि कोकोपीट और नीम केक से स्टरलाइज करेंगे जहाँ पे भी हम जिस ट्रे में हम सीड को लगा रहे हैं, ठीक है। और क्या करेंगे कि सीड को सोने से पहले इसको ट्रीट भी करेंगे, हम ट्रीट करेंगे ट्राइकोडर्मा विरिडी से, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और क्या करेंगे कि जो भी है <clears throat> आ, हमारी जो ट्रे है उसको क्या करेंगे कि कवर कर देंगे कोकोपीट से, और हम इसे जल्दी से खोलेंगे नहीं जब तक कि उसमें जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं हो जाती है, तब तक हम उसको जो है कि पॉलीथीन से हटाएंगे नहीं जब तक कि जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं हो जाती, ताकि उसको प्रॉपर टेम्परेचर उसका मेंटेन रहे, ठीक है, इस बात का ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं। अगर हम बात करेंगे कि फील्ड प्रिपरेशन की, तो फील्ड प्रिपरेशन में हम क्या करेंगे कि सीधे 25 ton farm yard manure add करेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे कि तीस, सॉरी, साठ सेंटीमीटर पे हम उसको जो है कि लगाएंगे, साठ साठ सेंटीमीटर के गैप पे जो है कि हमें पौधा लगाना है, तो उसी हिसाब से जो है कि हम सारी जो स्प्रेडिंग होगी वो इवनली होगी। और उसके बाद हम रिजेस फरो भी लगा देंगे, बना देंगे, और उस पर हम जो है कि उसकी ट्रांसप्लांटिंग करेंगे, फरो को इरिगेट कर देंगे। और जो है कि 30 से 25 दिन की जो ओल्ड वो होती है, नर्सरी होती हैं, उनको हम जो है कि लगा देंगे और जो है कि 60 सेंटीमीटर के इंटरवल पे लगाएंगे। अगर बात करेंगे इरिगेशन की, तो जब हमारी जो नर्सरी जो है वो पकड़ लेती है, वो खेतों में इस्टेब्लिश हो जा रही है, तब हम उसको जो है कि हफ्ते के हफ्ते दर हफ्ते उसको इरिगेट करते रहेंगे। अगर बात करते हैं हम लोग मल्चिंग की, तो मल्चिंग हम करेंगे कि ब्लैक जो है ब्लैक शीट से, ठीक है, जो कि 25 माइक्रोन की होगी, माइक्रोन थिकनेस की। और क्या करेंगे हम उसको दोनों तरफ से आ, <clears throat> उसको आ, कवर कर देंगे मिट्टी से, और जो है कि ताकि जो है कि मिल हमारा जो मल्चिंग का पर्पज़ है वो कंप्लीट हो। मल्चिंग मल्चिंग का पर्पज़ जो होता है वो होता है हमारा वीड कंट्रोल के लिए, वीड कंट्रोल के लिए प्लस वाटर, वाटर सेविंग, ठीक है, और एक्सेस हीटिंग जो है उसको भी बचाने के लिए हम मल्चिंग का यूज़ करते हैं। आगे चलते हैं।
अगर मैन्योर की बात करेंगे तो हम जो एजोस्पिरिलम और फॉस्फोबैक्टीरिया जो है कि मेन फील्ड में हम दो दो के जी हम अपने फील्ड में उसको छिड़काव करेंगे। वैरायटी अगर हम बात करेंगे कि जो है कि <clears throat> फर्टिलाइज़र की, फर्टिलाइज़र की बात करेंगे तो जो है कि हम जो है कि एन पी के जो है पचास पचास और तीस के रेशियो में जो है कि पर हेक्टेयर से वैरायटी, नॉर्मल वैरायटी के लिए बेसल डोज पे छिड़काव करेंगे। फर्म यार्ड मैन्योर हमें पता है कि पच्चीस टन पर हेक्टेयर देना ही देना है, ठीक है। बुआई से लगभग एक हफ्ते पहले फर्म यार्ड मैन्योर जो है बुआई से लगभग एक, एक हफ्ते या दस दिन पहले हम देते हैं, ठीक है। अगर टॉप ड्रेसिंग की बात करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी के जी नाइट्रोजन पर हेक्टेयर, ठीक है। और जो है कि तीस दिन के, के बाद जो है हम जब उसको खेतों में कुड़ाई निड़ाई करते हैं, ठीक है, तब हम उसको जो है कि ये तीस दिन बाद पचास के जी जो है नाइट्रोजन टॉप, टॉप ड्रेसिंग के टाइम देते हैं, या फिर जब हम उसकी कुड़ाई करते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि हाइब्रिड में कितना लगता है, तो हाइब्रिड में जो है कि अगर एन पी के की बात करेंगे तो सौ, डेढ़ सौ और सौ के रेशियो में रहेगा हमारा एन पी के की अमाउंट। अगर टॉप ड्रेसिंग की बात करेंगे तो उसमें पचास के जी लग रहा है और इसमें जो है कि सौ के जी लगेगा तीस दिन बाद। अगर फर्टिगेशन की बात करेंगे तो फर्टिगेशन जो हमें रिकमेंड किया जाता है वो होता है हमारा दो सौ, दो सौ और डेढ़ सौ, फिर डेढ़ सौ, सौ के रेशियो में। इस बात का ध्यान रखेंगे हम। फर्टिगेशन क्या होता है? फर्टिगेशन मतलब होता है कि fertiliser plus water, fertiliser, fertiliser जो यूज़ कर रहे हैं हम, फर्टिलाइज़र प्लस वाटर को जो है मिला देंगे तो ये हो जाएगा हमारा फर्टिगेशन, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात का। आगे चलते हैं। वीड कंट्रोल क्या है? ये है पेंडीमेथालिन जो है वन के जी पर हेक्टेयर के हिसाब से जो है कि उसको हम छिड़काव करेंगे, ठीक है। और इमरजेंस हर्बिसाइड्स है ये जो है जब प्री इमरजेंस जब होता है, जैसे ये हमारी जो पेंडीमेथालिन जो है, पेंडीमेथालिन हम जब यूज़ करेंगे तो वो हम नर्सरी में यूज़ करते हैं, ठीक है। नर्सरी में जो है हमारी प्री इमरजेंस जब तक इमर्ज सीड की जर्मिनेशन नहीं हुई है तब हम ये यूज़ करेंगे, ठीक है। और क्या करेंगे कि आ, हम वीड कंट्रोल के लिए pre emergence herbicides pendimethalin use करते हैं, ठीक है। अगर हम बात करेंगे ग्रोथ रेगुलेटर्स, जैसे मान लो कि कुछ हार्मोन कम पड़ रहे हैं या फिर कुछ सब्सटेंस या फिर कुछ एलिमेंट्स कम पड़ रहे हैं, तो उसको कंट्रोल, उसको हमें नॉर्मल बुलाने के लिए हम जो है कि ट्रायाकंटानॉल को यूज़ करते हैं सोडियम के साथ, सोडियम बोरेक्स के साथ और बोरेक्स बोरेट के साथ, ठीक है। पन जो है कि पच्चीस एम एल, पच्चीस मिलीग्राम लेंगे पर वाटर, पर लीटर वाटर के साथ, ठीक है। जो है कि ट्रांसप्लांटिंग के बाद जो है कि हम इसको छिड़काव करेंगे। अगर आ, अगर ये फ्लावरिंग स्टेज पे हो रहा है, ठीक है, अगर फ्लावरिंग स्टेज पे हम इसका छिड़काव कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा है और फ्रूट सेटिंग में ये बहुत हेल्प करता है, इसीलिए तो ये ग्रोथ रेगुलेटर है, ताकि हमारा जो फ्रूट सेटिंग है वो अच्छे से हो जाए, ठीक है। फ्लावर में जो भी कोई कमी हो रही है या फिर किसी भी एलिमेंट की वो कम, वो कम, कम ना पड़े, इसलिए जो ग्रोथ रेगुलेटर्स का हम यूज़ करते हैं। अगर हम बात करेंगे कि आफ्टर कल्टीवेशन, अगर मान लीजिए हम सारी चीज़ें उसमें कर दे रहे हैं, अब बात करते हैं कि जैसे कि वीडिंग, वीडिंग कब करेंगे या फिर हैंड वीडिंग की बात करेंगे, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम जो है कि जब भी अर्थिंग अप करेंगे तो सारी जो भी क्या कहेंगे उसमें खेतों में कुड़ाई निगाड़ा निराई है वो सारी चीज़ें इसमें लगभग ख़त्म ही कर देंगे। जैसे कि हाथ से निकाल देंगे सारी खरपतवार जो भी है। तीस दिन के बाद जैसे प्लांटिंग हम कर दिए, ट्रांसप्लांटिंग लगभग तीस से पच्चीस दिन बाद हम जो है कि इसका जो है कि हैंड वीडिंग करेंगे, जिसमें जितने भी खरपतवार है उसको निकालेंगे और उसकी कुड़ाई कर देंगे और उसमें फिर से मिट्टी अगर नहीं है, मिट्टी की कमी है तो मिट्टी और पौधे पे चढ़ा देते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि प्लांट को सपोर्ट भी मिलेगा और हमारा प्लांट अच्छे से ग्रो करेगा। आगे चलते हैं। अगला है हार्वेस्ट कितना देता है, हार्वेस्ट क्या कितना होगा इसका, तो हार्वेस्ट जो है कि लगभग ट्रांसप्लांटिंग के पचपन से साठ दिन बाद करेंगे, ठीक है। और क्या होगा कि हमारे टेंडर स्टेज, ऐसा नहीं कि फ्रूट कड़ा हो जाए, कड़ा हो जाएगा तो उसमें सीड फॉर्मेशन हो जाएगी जो कि अच्छी नहीं होती है, ठीक है। और सीड बहुत ज़्यादा, कभी-कभी बैंगन में सीड बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो वो चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं ऐसे एज ए सब्जी या फिर ऐसे जो भी हम यूज़ करते हैं, जिस पर्पज़ से भी यूज़ करते हैं, तो हमें उसे टेंडर स्टेज या फिर सॉफ्ट स्टेज पे ही से तोड़ना पड़ता है, ठीक है। अगर बैंगन कड़ा हो जा रहा है तो उसका कोई मतलब नहीं है, वो स्वाद वो चीज़ें अच्छी नहीं लगेंगी, ठीक है, खाने में आपके। अगर हम बात करेंगे कि कितना यील्ड देता है, कितना उसकी उपज है, तो नॉर्मल वैरायटी में पच्चीस से तीस टन पर हेक्टेयर और हाइब्रिड में साठ से अस्सी टन पर हेक्टेयर जो है इसकी इसकी यील्ड हो जाती है। तो ये रही यील्ड हमारी। अगर आगे हम बात करेंगे कि कौन-कौन से पेस्ट हैं, कौन-कौन से इंसेक्ट्स हैं, ठीक है, तो ये हमारे हैं शूट एंड रूट बोरर। जो शूट एंड रूट बोरर होते हैं ये होते हैं हमारे ल्यूसीनोट्स, ल्यूसीनोट्स और बैनलिस, ठीक है। ये हम इनका नाम लिख दे रहे हैं, ये होते हैं ल्यूसीनोट्स और बैनलिस, ठीक है। तो ये होते हैं ल्यूसीनोट्स और बैनली। तो ये हो गए हमारे रूट एंड शूट बोरर। अब ये क्या होते हैं कि जो है कि नॉर्मली ये टॉप पे जो हमारे एकदम ऊपर वाली पार्ट होगी, टेंडर जो लीव्स होंगी या फिर जो शूट्स होंगे उस पर ये अटैक करते हैं। और फ्रूट बोरर मतलब कि हमारा बैंगन जो फल बना है उसमें जो है कि ये छेद छेद कर देंगे, ठीक है। अब क्या करते हैं, ये सबसे नॉर्मली तो हाथ से ही इनको हटा के तोड़ के फेंक देंगे। ऊपर क्या करेंगे, ऊपर वाला जो पार्ट है उसको, ऊपर सबसे पौधे का ऊपर वाला पार्ट है उसको सबसे निकाल के फेंक देंगे, ठीक है। और क्या करेंगे हम, इसमें लिखा ना remove the affected fruits and destroy. और क्या करेंगे कि सिंथेटिक पैराथेनॉइड का यूज़ नहीं करेंगे हम, ठीक है। और क्या करेंगे कि नीम के कर्नल, नी, नीम सीड जो है, नीम सीड का कर्नल यूज़ करेंगे। और क्या करेंगे कि हम नॉर्मली जो है कि केमिकल्स का यूज़ करेंगे ताकि ये जो है कि हमारे निकल जाएं खेतों से या फिर हमारे जो प्लांट है उसमें से ये निकल जाएं, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, लगभग पंद्रह दिन बाद जो है कि हम इसको, ये नॉर्मली पंद्रह से बीस दिन बाद ये अटैक करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। ये लीफ पे भी, लीफ भी खाते हैं और हमारी जो है कि आ, क्या कहेंगे उसे, शूट पे भी अटैक करते हैं और फ्रूट पे भी अटैक करते हैं। तो ये हो गए हमारे और शूट एंड रूट बोरर और इनकी जो है लाइफ साइकिल, ठीक है। एफिड्स में हो जाएंगे तो एफिड्स हमारे तो सामने ही दिख रहे हैं, ये ग्रीन है और ये बहुत ही जल्दी लीफ ख़राब करते हैं, ठीक है। नॉर्मली ये दिखते नहीं हैं, मिमिक्री कर लेते हैं लीफ से। तो ये हमारे हो गए एफिड्स। अब क्या करेंगे, इनको क्या बोलते हैं, क्राइसोपरला कर्निया। क्राइसोपरला कर्निया जो है इनका साइंटिफिक नेम है, ग्रीन लेस विंग बग इनको बोलते हैं, ठीक है। और जो है कि आ, क्या करेंगे, इनको, इनका कंट्रोल करने के लिए हम फोरेट जो है कि दस परसेंट जो है, दस परसेंट के हिसाब से पर हेक्टेयर जो है हम इसका छिड़काव करेंगे, ठीक है। और फोरेट हो गया, कुछ इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है, जैसे कि थायोमेथॉन और फॉस्फोमिडॉन, ये यूज़ करेंगे हम इनके बचाव के लिए अपने पौधे को। किसके बचाव के लिए, एफिड्स के लिए। ये रहे हमारे, ये रहे एफिड्स जो हमारे पत्तियों पे ऐसे खा रहे हैं, ठीक है। तो ये रहे हमारे ग्रीन कलर के होते हैं। और आगे चलते हैं, अगला है हमारा इपिलैचना बीटल। इपिलैचना क्या है, सबसे बड़ी बात तो इनका अगर हम बात करेंगे कि ये रहे हमारे जो इनके पूरे क्या कहते हैं बॉडी पे ये कांटे कांटे जैसा होता है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे इपिलैचना बीटल्स, ठीक है। इनको क्या करते हैं कि इनको तो हैंड कलेक्ट करके, हैंड से कलेक्ट करके उसको, इनको जो अभी ग्रब्स हैं, प्यूपी हैं या फिर बीटल्स हैं, इनको डिस्ट्रॉय कर देते हैं, ठीक है। या फिर हम जो है कि इंसेक्टिसाइड्स यूज़ करते हैं, जैसे हो गया कि हमारा क्यूनोफॉस हो गया या फिर ट्रायोजोफॉस हो गया, ये हम इनको डिस्ट्रॉय, इनको ख़त्म करने के लिए हम इनका छिड़काव करते हैं, ठीक है। इस बात का ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं, आगे हमारा है एस विविल, ठीक है। एस विविल क्या है, कार्बोफ्यूरान, हम ये रहे हमारे, ये है ना राख की तरह है ये, ठीक है, ये राख की तरह है और ये जो है कि ये भी हमारे लीफ को जो है डिस्ट्रॉय करते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे कि इन पे कार्बोफ्यूरान जो है कि पंद्रह दिन बाद प्लांटिंग के हम अपने पौधों पे छिड़काव कर देते हैं अपने प्लांट को बचाने के लिए एस विविल से, ठीक है। वाइट फ्लाई क्या है, वाइट फ्लाई क्या होती है, वाइट फ्लाई जो नॉर्मली जो है कि जितने भी हमारे वायरसेस हैं उनकी जो है कि ये वेक्टर होती हैं। वाइट फ्लाई बेमेसिया टेबेसाई इनको बोलते हैं, ठीक है। और क्या करेंगे कि इनको जो है कि वाइट फ्लाई को येलो स्टिकी ट्रैप से भी कंट्रोल कर सकते हैं या फिर नीम ऑयल भी स्प्रे कर सकते हैं। तो ये वाइट फ्लाई को जो है हमें कंट्रोल करने के लिए जो है कि मेन मेन चीज़ें हैं। एक तो हो गया येलो स्टिकी ट्रैप, ठीक है, दूसरा हो गया कि स्प्रे नीम ऑयल, ठीक है, और जो है कि टिपॉल भी यूज़ कर सकते हैं हम, ठीक है। आगे चलते हैं, तो ये हो गया एश विविल और white flies. Nematode and damping off disease, तो डैम्पिंग ऑफ की बात करेंगे तो डैम्पिंग ऑफ तो नॉर्मली हमारी जो है कि हमेशा कोई भी डैम्पिंग ऑफ होगी वो हमारी नर्सरी से ही रिलेटेड होती है। अब इनको कॉज करने के लिए हम बात करेंगे तो पीथियम और पीथियम और पाइटोप्थोरा जो है कि ये मेन कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है डैम्पिंग ऑफ के लिए, ठीक है, जो कि नर्सरी में ही हमारे पौधे को ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। अब इनको ट्रीट करने के लिए नॉर्मली जो है कि हम एंटागोनिस्टिक फंजाई यूज़ करेंगे, ठीक है। एंटागोनिस्टिक मतलब जो उसके अपोजिट वर्क कर रही हूँ उनको यूज़ करेंगे, या फिर हम क्या करेंगे सीधे सीधे हम अपना ट्राइकोडर्मा यूज़ करेंगे, ठीक है, या फिर कार्बोफ्यूरॉन यूज़ कर लेंगे, ठीक है, और स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस भी यूज़ कर सकते हैं हम इनको बचाने के लिए। और क्या करेंगे कि न्यूमेटोड्स क्या होते हैं ना कि वो एक्चुअली हमारे रूट में जाते हैं, रूट में ही ये रहते हैं, ठीक है। न्यूमेटोड्स जो होते हैं वो रूट नॉट न्यूमेटोड्स ही होते हैं normally, maximum time root knot nematode ही होते हैं। ये क्या करते हैं कि हमारे रूट्स में जाके वहीं पे अपना पूरा एक होता है ना कि पूरी साइकिल कंप्लीट कर लेते हैं। ये पूरी साइकिल कंप्लीट करने में क्या करते हैं कि वहाँ पे पौधों में पूरी गांठ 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 पौधे के रूट में बना देते हैं। अब ये देखिए, ये नॉर्मली ये देखिए गांठ बनी पड़ी है रूट्स में, ठीक है, ये है। अब क्या होगा कि यहाँ पे ट्रांसलोकेशन नहीं होगा, ट्रांसलोकेशन फूड का नहीं होगा, तो जाहिर सी बात है कि पौधा अपने आप ही सूख जाएगा, ठीक है, क्योंकि नॉर्मल फिजियोलॉजी उसकी डिस्टर्ब हो रही है। तो ये निमेटोड्स हैं, निमेटोड्स को भी जो है कि हमें ट्रीट करना ही पड़ता है। तो हमें क्या करना है कि सोइंग के टाइम ही हमें इन, इन प्रोफाइलेक्सिस जो ट्रीटमेंट है वो यूज़ कर लेनी है। तो आगे चलते हैं। अब डिजीज़ जैसे डैम्पिंग ऑफ हो गई, देखिए हमारी नर्सरी पहले से ही मैंने बोला नर्सरी की ये क्रॉप है, नर्सरी की डिजीज़ है, तो वही है हम स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस, ठीक है, या फिर ट्राइकोडर्मा विरिडी हम यूज़ करते हैं, ठीक है। और क्या करेंगे कि जिसे हमें एक ध्यान रखना है कि वाटर की आ, कहते हैं ना कि ड्रेनेज सिस्टम अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, या फिर वहाँ पे पानी का रुकाव नहीं होना चाहिए डैम्पिंग ऑफ को बचाने के लिए, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखेंगे सबसे पहले कि वाटर जो है लॉगिंग, वाटर लॉगिंग सिस्टम वहाँ पे नहीं होना चाहिए।
ठीक है। और क्या करेंगे कि कॉपर ऑक्सीक्लोराइड भी हम यूज़ कर सकते हैं इसको, इसके बचाव के लिए। आगे चलते हैं। आगे है हमारा लिटिल लीफ ऑफ Brinjal, ठीक है। लिटिल लीफ ऑफ Brinjal हमारा माइकोप्लाज्मा की वजह से होता है, ये बात ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछता है हमारा, ठीक है। Little leaf of brinjal is caused by virus, fungi, mycoplasma, bacteria, तो ये हमारा ध्यान रखेंगे माइकोप्लाज्मा की वजह से होता है, ठीक है। Remove the affected plants in the early stage and spray methyl demeton, ठीक है। जो है कि अर्ली स्टेज पे जो है कि हम इस पर मिथाइल डायमेथॉन का जो है छिड़काव कर देंगे वेक्टर को कंट्रोल करने के लिए। तो ये हो गया हमारे माइकोप्लाज्मा जो कि हमारे little leaf of brinjal cause करते हैं। अगर हम बात करेंगे कि इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट की हम बात करेंगे तो जितने भी हमने ट्रीटमेंट पढ़े हैं, ठीक है, सॉइल ट्रीटमेंट हो या सीड ट्रीटमेंट हो, ठीक है, या फिर हमारे वाटर से रिलेटेड कोई भी प्रोसेस हम कर रहे हैं, ठीक है, या फिर कोई हम जैसे येलो स्टिकी ट्रैप लगा रहे हैं या बॉर्डर क्रॉप कोई लगा रहे हैं, ठीक है, तो ये सारे जो है कि हमारे इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के अंदर ही आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम सीड को ट्रीट कर रहे हैं ट्राइकोडर्मा विरिडी से, ठीक है, या फिर नर्सरी को हम ट्रीट कर रहे हैं सीडोमोनास से, या फिर हम सॉइल एप्लीकेशन कर रहे हैं नीम केक से, वो हो जाएगा, या फिर हम मेज़ क्रॉप को बॉर्डर क्रॉप की तरह यूज़ कर रहे हैं वाइट फ्लाइज से बचाने के लिए, ये हो जाएगा हमारा मेज के लिए बॉर्डर क्रॉप जो है हमारी Brinjal के लिए। येलो स्टिकी ट्रैप भी लगा रहे हैं हम वाइट फ्लाइज के अगेंस्ट, ठीक है, येलो स्टिकी ट्रैप्स जो है वाइट फ्लाइज के लिए हम लगा रहे हैं। और क्या कर रहे हैं कि हम जो शूट बोरर है, जो टर्मिनल पार्ट को, जैसे मैंने बताया था डिस्कस करते टाइम कि टर्मिनल पार्ट्स को ही ये मेनली अफेक्ट करते हैं, जो सबसे ऊपरी भाग होता है, तो उसको हम क्लिप करके हटा देंगे, उसको तोड़ के हटा देंगे, फेंक देंगे और उसको हम डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है। ल्यूसिनॉइड्स अडल्ट को हम जो है कि फेनो ट्रैप में वो कर लेंगे, फेरोमोन्स ट्रैप में उसको आ, कहते हैं ना कि पकड़ लेंगे, कैच कर लेंगे। और ये ल्यूसिनॉइड्स जो है ये शूट एंड रूट बोरर होते हैं। जो ल्यूसिनॉइड यहाँ पे लिखा है ल्यूसिनॉइड, ये हमारे root sorry fruit and shoot borer हैं, ये रूट एंड शूट बोरर हैं ल्यूसिनॉइड्स, ठीक है। ट्राइकोडर्मा, ठीक है, अब क्या करेंगे कि कुछ भी होगा ट्राइकोडर्मा रिलीज़ करेंगे, ये जो है कि हमारा बायोलॉजिकल एजेंट है, ट्राइको ट्राइकोग्रामा जो है ये हमारी जो है कि ल्यूसिनॉइड्स को कंट्रोल करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। Oil cake, neem oil cake और नीम केक कर्नल भी यूज़ करेंगे हम इसको कंट्रोल करने के लिए। तो ये ओवरऑल हमारा I M P, I P M जो है कि Brinjal के लिए हो गया। ये रहे हमारे, हमें कमेंट सेक्शन में दूसरा क्वेश्चन हम आपके लिए दे रहे हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा कि ये क्या है, what is this, ठीक है, ये मैं आपसे पूछ ले रही हूँ और मैं आपको ये बता दे रही हूँ ये हमारा फ्रूट बोरर है, यहाँ पे बैंगन में ये छेद हुआ है, तो ये शूट एंड फ्रूट बोरर के ल्यूसिनॉइड्स जो हैं हमारे ल्यूसिनोट्स या ल्यूसिनॉइड्स कहेंगे, ये हमारे शूट बो और फ्रूट बोरर है और ये हमें आपको बताना है, पहली जो पिक्चर है। आगे चलते हैं।
ये है हमारा little leaf of brinjal, little leaf of brinjal ये है हमारा, और लिटिल लीफ ऑफ Brinjal, ठीक है। और ये जो है हमारा जो ल्यूसिनॉइड्स होते हैं, जो शूट बोरर होते हैं, ये हमारे टॉप प्लांट को, टॉप पार्ट को अफेक्ट किए हुए हैं और इसको हम यहाँ से कट करके हटा देते हैं, ठीक है। और ये रहे हमारे जो कुछ बैंगन हैं जिसको फ्रूट बोरर ने, ल्यूसिनॉइड्स ने छेद करके ख़राब कर दिया, जिनका इकोनॉमिक जिनका इकोनॉमिक पर्पस कोई नहीं है, मार्केट वैल्यू ज़ीरो है इनकी। तो ये रहे हमारे शूट एंड रूट बोरर। ये हमारा लिटिल लीफ ऑफ Brinjal है जो कि माइकोप्लाज्मा की वजह से होता है। तो ये रहे हमारे लेक्चर आज की। तो thank you so much guys अपना टाइम देने के लिए। I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छी लग रही हो। अगर आप हमारे और सोशल मीडिया से जुड़ना चाह रहे हैं जहाँ पे आपको अलग-अलग डेली डेली अलग-अलग नॉलेजेबल चीज़ें पोस्ट की जाती हैं, तो उससे जुड़ने के लिए प्लीज़ आप हमारे इंस्टाग्राम, हमारे ट्विटर, हमारे जो है कि टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं और हमारे यूट्यूब को तो आपको फॉलो करना ही करना है, ये तो बहुत ज़रूरी है। हमें ऐसे ही मोटिवेट करते रहें, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.